प्रधानमंत्री नरीन मोदी आज सूरत के दोरे पर हैं अपने पहले कारिक्रम में उन्होंने सूरत के इंटरनेशनल एरपोर्ट के नए टर्मिनल का लोकारपन किया इसके बाद इस सूरत में दुनिया के सबसे बड़े ऑफिस, स्पेस, सूरत, डाइमन, बोर्स, एजडीपी का शुभारम करेंगी बीति शुकरवार को पिये मोदी की अध्यक्षिता में केंद्री मंत्री मंडल ने सूरत एरपोर्ट को इंटरनेशनल एरपोर्ट बनाने के प्रस्ताव को मनजुरी दी है इससे सूरत को इंटरनेशनल एरपोर्ट का दरजा भी मिल गया पिछले तीन साल में इसकी मांग की जा रही थी सूरत एरपोर्ट को अंतराश्टी दरजा दिलाने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी अभियान चलाय जा रहा था एर इंडिया एक्स्प्रेस का विमान रविवार को सूरत से दुबई के लिए उडान भरेगा फ्लाइट सूरत से सुबह ग्यारा चालिस पर उड़ेगी दोपर डेड़ बजे दुबई में लेंड करेगी इसके बाद यही फ्लाइट दोपर ढ़ाई बजे दुबई से रवाना होगी और शाम साथ बजे सूरत में लेंड करेगी इसी के साथ बने रही है एशारी जिन्दा के साथ खाली बाद